हेलो गाइस, आपका मेरे चैनल में स्वागत है। गाइस आज मैं आपको html के नेक्स्ट टैग्स करवाऊंगी। कुछ basics tags मैं अपनी पिछली वीडियोस में करवा चुकी हूँ। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो पहले जाकर वो वीडियो देख लें, उसका लिंक मैंने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दिया है। सो गाइस स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको कराऊंगी एम्फेसाइज tag. गाइस जो एम्फेसाइज tag है वो इटैलिक tag जैसे ही काम करता है। इटैलिक tag और एम्फेसाइज tag दोनों सेम ही होते हैं। ये टेक्स्ट को थोड़ा सा टेढ़ा करके शो करते हैं, ठीक है। सो स्टार्ट करते हैं। आपको जैसे पता ही है कि html की कोडिंग क्या होती है। मैंने अपनी पिछली वीडियोस में पार्ट वन में बताया हुआ है प्रॉपर कि इसका प्रॉपर स्ट्रक्चर कैसे होता है, कोडिंग को कैसे लिखते हैं, ठीक है। सो अब हम इसमें मैं आपको कोडिंग पहले कर लेती हूँ, फिर आपको समझा देती हूँ टैग के बारे में। ओके सो गाइस, ये देखो आप, मैंने कोडिंग कर ली है, ठीक है। अब बॉडी के अंदर हम एम्फेसाइज tag के बारे में लिखते हैं, ठीक है। एम्फेसाइज tag जो है उसके लिए कौन सा यूज़ होता है? ई एम। एम्फेसाइज tag के लिए क्या यूज़ होता है? ई एम, ठीक है। ई एम के बाद कोई भी टेक्स्ट ऐड कर देते हैं, ठीक है। कोई भी टेक्स्ट ऐड कर लो, सपोज मैं ऐड कर देती हूँ हेलो, ठीक है। फिर उसके बाद आपने क्या कर देना, ई एम tag को क्लोज़ कर देना, ठीक है। इसके बाद वही सेम प्रोसीजर, इसको आप क्या करोगे, सेव करोगे, ठीक है। सेव एज करके आप कहीं भी सेव कर सकते हो, डेस्कटॉप पे या सी ड्राइव में, गीग ड्राइव में, जहाँ आप चाहते हैं। मैंने इसको डेस्कटॉप पे सेव किया है, ठीक है। और गाइस जब आप इसको सेव करोगे तो इसका नाम देने के बाद आपने जो एक्सटेंशन रखनी है वो क्या रखनी है, डॉट html। उसके बाद जो नीचे आपको शो हो रहा है सेव एज टाइप, उसमें क्लिक करके ऑल फाइल्स पे क्लिक करना है, फिर आपको फाइल जो है वो सेव करनी है। ये देखो फाइल बाहर आ चुकी है, E M P H H. Right click करके क्या करना है, ओपन विद गूगल क्रोम, ठीक है। ये देखो हमारी आउटपुट आ गई है। ये देखो हेलो जो लिखा है टेक्स्ट, एम्फेसाइज tag देखो ऊपर पहले वो टाइटल है, हेलो टेक्स्ट है वो थोड़ा सा टेढ़ा होके आया है, ठीक है। तो ये एम्फेसाइज tag का काम है, ठीक है। अब नेक्स्ट टैग देख लेते हैं। सो गाइज नेक्स्ट tag है हमारा bold tag. Bold tag जो है वो टेक्स्ट को थोड़ा बोल्ड करके दिखाता है, थोड़ा मोटा करके दिखा देता है। इसके लिए हम क्या यूज़ करते हैं, स्मॉल बी। लिखने के बाद हम क्या लिखेंगे, जैसे कोई भी टेक्स्ट, जैसे मैंने लिखा मोंकी। अब बोल्ड जो टैग है इसको क्या कर देंगे हम, क्लोज कर देंगे, ठीक है। आपको मैं एक सिंपल टेक्स्ट भी लिख के दिखा देती हूँ। पी से जैसे मैंने इसमें भी लिखा मोंकी, फिर पैराग्राफ पी टैग को क्या कर दिया, क्लोज कर दिया। अब इसको सेव करके आउटपुट दिखाती हूँ क्या आएगी। ये देखो ऊपर देखो पहले bold tag इसका टाइटल आ गया, फिर नीचे देखो मोंकी जो मैंने बोल्ड में लिखा था वो थोड़ा मोटा होके आया, और जो नीचे मैंने टेक्स्ट लिखा है सिंपल टेक्स्ट पैराग्राफ में वो थोड़ा मतलब बोल्ड नहीं हुआ वो, ठीक है। तो ये हमारा bold tag ये काम करता है। ओके, हमारा नेक्स्ट टैग है स्मॉल टैग। इसके लिए हम क्या यूज़ करते हैं, स्मॉल। ये भी आपको स्मॉल लेटर्स में लिखना है, स्मॉल। ये लिखने के बाद आप कोई भी टेक्स्ट लिख सकते हो, जैसे मैंने इसमें भी लिख दिया मोंकी, फिर स्मॉल टैग को क्या कर दिया मैंने, क्लोज़ कर दिया। ये मैंने नीचे सिंपल भी मोंकी लिख के दिखाया आपको, इसमें डिफरेंस क्लियर हो जाएगा। अब सेव करने के बाद जो है मैं आपको इसका आउटपुट दिखा देती हूँ क्या आएगा। ये देखिए इसका आउटपुट ऊपर वाला मोंकी जो है वो थोड़ा छोटा आया है, नेक्स्ट वाला मोंकी उससे थोड़ा सा बड़ा आया। सो ये स्मॉल टैग काम करता है। सो गाइज हमारा नेक्स्ट टैग है अंडरलाइन टैग। ये क्या करता है, टेक्स्ट के नीचे लाइन दे देता है, अंडरलाइन कर देता है। इसके लिए क्या यूज़ होता है, स्मॉल यू. यू लिखने के बाद हम कोई भी टेक्स्ट ऐड कर देंगे इसमें, ठीक है। सपोज मैंने ऐड कर दिया हेलो, ठीक है। इसके बाद हम यू टैग को क्या कर देंगे, क्लोज। अब मैं सेव करके इसकी आउटपुट दिखाती हूँ। ये देखो जो टेक्स्ट है उसके नीचे लाइन आ गई, तो ये अंडरलाइन टैग है। सो गाइस हमारा नेक्स्ट टैग है डिलीटेड टैग। ये टैग को क्या करता है, डिलीट करता है, उसके ऊपर लाइन लगा देता है। ये टैग, ये जो टेक्स्ट है वो डिलीटेड है। इसके लिए क्या यूज़ होता है, स्ट्राइक, स्मॉल लेटर्स में लिखना है। इसके बाद कोई भी टेक्स्ट, जैसे मैंने लिख दिया काइट। अब आपने क्या करना है, स्ट्राइक को, टैग को क्लोज। अब मैं इसको सेव करके आपको इसके आउटपुट दिखाती हूँ। ये देखिए इसकी आउटपुट काइट के ऊपर क्या आ गई, लाइन आ गई। तो ये टेक्स्ट क्या है, deleted text. Okay so guys हमारा नेक्स्ट टैग है anchor tag. Anchor tag जो है वो लिंकिंग के लिए यूज़ होता है, मतलब एक पेज पे क्लिक करने पे दूसरा पेज ओपन हो जाता है, उसके लिए कौन सा टैग यूज़ होता है, anchor tag. इसके लिए क्या यूज़ होता है, ए स्मॉल ए, फिर स्पेस दे के क्या लिखेंगे, एच रेफ, ठीक है, फिर इक्वल्स टू, फिर डबल कॉमा स्टार्ट करेंगे, फिर उसके बाद हम लिंक डाल देंगे कि आप जो इमेज या फिर कोई भी टेक्स्ट या कोई भी पेज उसका यहाँ पे लिंक डाल देंगे जो ओपन करना चाहते हो, ठीक है। फिर इसके बाद डबल कॉमा क्लोज करने के बाद, टैग क्लोज करने के बाद नेम लिखेंगे कि आप कौन सा नेम देना चाहते हो, ठीक है। नेम लिख दिया, फिर नेम लिखने के बाद आपने एक टैग को क्या कर देना है, क्लोज़ कर देना है, ठीक है। अब मैं सेव करके इसके आउटपुट दिखाती हूँ। ये देखो, ये यूथ जो मैंने नेम लिखा था ये लिंक में आ गया। अब इसको क्लिक करेंगे, जब क्लिक करके ओपन करते हैं तो मेरी वो इमेज खुल जाती है। मैंने इस इमेज का लिंक दिया था वो खुल गया। तो ये क्या होती है, लिंकिंग होती है। तो anchor tag ये काम करता है। आई होप गाइज़ आपको ये समझ में आ गया होगा। अगर आपको कोई प्रॉब्लम है तो आप वीडियो को रिवाइंड करके देख सकते हैं। So guys, thanks for watching my video. If you like my video then please like and share my video and don't forget to subscribe my channel and also press the bell icon to get all the notification. So bye guys, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।